आज का दिन प्रभु श्री राम की नगरी में रहने वाले हर अयोध्या वासी के लिए ऐतिहासिक है, क्योंकि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हजारों करोड़ रुपए की सौगात अयोध्या वासियों को देने वाले हैं। इस समय हम प्रभु श्री राम के मंदिर के प्रवेश द्वार के सामने खड़े हैं, जहां की तस्वीर आप देख सकते हैं कि एक भव्य और एक दिव्य दिखाई दे रही है। अगर हम साइडों की बात करें, साइडों के दोनों जो स्तंभ द्वार हैं उनका काम समाप्त हो चुका है और आप देख सकते हैं कि किस खूबसूरत तरीके के पत्थरों से इसको बनाया गया और उसी के साथ साथ ये एंट्री पॉइंट दिया गया है। आप देखिए कि किस तरीके से खूबसूरत फूलों से एंट्री पॉइंट बनाया गया है, क्योंकि इसी रास्ते से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निकलेंगे तो वो यहाँ पर नमस्कार प्रणाम करते हुए जाएंगे। आप देखिए, मैं दिखाना चाहूँगा आपको कि किस तरीके से खूबसूरत फूलों से यहाँ पर जय श्री राम लिखा गया है। प्रभु श्री राम की किस तरीके से यहाँ पर आप देखिए फूल लगाए गए हैं। मैं दिखाना चाहूँगा कि खूबसूरत तरीके से यहाँ पर गेंदे के फूलों की गदा बनाई गई है, हनुमान जी की तस्वीर बनाई गई है और उसी के साथ साथ यहाँ पर प्रभु श्री राम का धनुष बनाया गया और आप देख सकते हैं कि फूलों के माध्यम से यहाँ पर प्रभु श्री राम का नाम लिखा गया है। एक भू-, एक बेहद ही खूबसूरत तस्वीर है जो यहाँ की खूबसूरती, यहाँ की भव्यता को बढ़ा रही। और अगर इसके पास में हम आते हैं तो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आप देखिए, क्योंकि यहाँ पर एक पूरा फूलों का द्वार बनाया गया है। गेंदे के फूलों को यहाँ पर बेहद ही खूबसूरत तरीके से यहाँ पर लटकाया गया है। आप देखिए, और हम इधर आते हैं, यहाँ पर भी एक देखिए, आ, कलश बनाया गया है फूलों से। और उसके पास में अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, आप ये देखिए, यहाँ पर आप देखिए कि कितना खूबसूरत, मैं कहना चाहूँगा दिखाइए, भोलेनाथ की तस्वीर है, फूलों का उपयोग हुआ है, फूलों के उपयोग से भोलेनाथ की तस्वीर, प्रभु श्री राम। और आप इधर देखिए, बेहद ही खूबसूरत तरीके से आप देखिए यहाँ पर भी फूलों से जो है वो तस्वीर यहाँ पर बनाई गई है। सामने आप देखिए प्रभु श्री राम, मैं दिखाना चाहूँगा, आप ये देखिए कि बेहद ही जो कह सकते हैं खूबसूरत हैं, वो यहाँ की दिव्यता बढ़ा रहे हैं, यहाँ की भव्यता बढ़ा रहे हैं। और ये जो सामने आप रास्ता देख रहे हैं, यही रास्ता है जो प्रभु श्री राम के मंदिर की ओर जाता है। आप रास्ता देख रहे हैं, बेहद ही खूबसूरत पत्थरों से, आ, फर्श पर जो लगाया गया और उसी के साथ साथ साइड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पत्थरों से ही डिवाइडर बनाया गया। हर एक जगह पर PM मोदी की भी आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से जो यहाँ के साइड के खंबे हैं, PM मोदी की यहाँ पर तस्वीर लगी है, प्रभु श्री राम की तस्वीर लगी। और आप इधर साइड पे देख सकते हैं, आप ये देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर। और उसी के साथ साथ आप देखिए जो प्र-, प-, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर के बगल में एक खूबसूरत सी दीवार है जिसको एक कॉरिडोर कहा गया है।
बेहद ही खूबसूरत पत्थरों को तराश कर डिजाइन देने का काम किया गया है। और जहां तक भी आप देखेंगे आपको इस तरीके की खूबसूरत दीवार दिखाई देगी। ये जो सीधा रास्ता है ये राम जन्मभूमि यानी प्रभु श्री राम के मंदिर की ओर जा रहा है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि आज आ, मुख्यमंत्री yogi adityanath कल जिस तरीके से आए थे और आज इसी रास्ते से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने रोड शो की शुरुआत करने वाले हैं। आप एक बार फिर से पूरी तस्वीर देख सकते हैं कि हर एक जगह पर PM मोदी की तस्वीर लगी है और बे, बेहद ही खूबसूरत तरीके से आसपास के जो एरिया को सजाया गया है, चमका गया है। लगातार तैयारियां यहां पर की जा रही हैं क्योंकि अब से महज कुछ दिन ही तो बचे हैं जब प्रभु श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होने वाले हैं। तमाम श्रद्धालु यहाँ पर मौजूद है। देखिए ये जो है ये बाहर जाने का रास्ता है, जो भी दर्शन करने के बाद निकलेगा वो इसी रास्ते से बाहर जाएगा। और आप ये देखिए यहाँ पर तीर्थ क्षेत्र ने अपना एक जो पूरा एक इनका ऑफिस बनाया हुआ है जिसमें निःशुल्क लॉकर सेवा है, हेल्प सेंटर है। अगर कोई दिव्यांग है तो उसको यहाँ से ही व्हीलचेयर मिलती है, फ्री लॉकर सर्विस है। तो यहाँ से सारे जो प्रोसीजर है उसको पूरा करने के बाद फिर इस रास्ते से सभी लोग अंदर जाएंगे। यहाँ पर भी प्रभु श्री राम की एक बेहद खूबसूरत तस्वीर बनी है। ये माना जाए कि लगभग लगभग जो निर्माण कार्य है वो पूरा हो चुका है और अब बस प्रभु श्री राम को कुछ दिन बाद एक बेहतर मुहूर्त में अपने मंदिर में विराजमान होने वाला है, जिसके दौरान यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद रहेंगे। और बताया जा रहा है कि गर्भगृह में सिर्फ पांच लोग जा सकते हैं। सुरक्षा व्यवस्था देखिए आप, हर एक जगह पर आरएएफ तैनात कर दी गई है। आज जो कहा जा सकता है कि अयोध्या है छावनी में तब्दील है, यहाँ पर भी आप देखिए एक पुलिस फोर्स यहाँ पर भी लगाई गई है। इन लोगों की भी जिम्मेदारी है कि कोई भी अंदर ना जाए। तो और यहाँ पर भी आप देखिए तमाम लोग जो अपने वायरलेस के माध्यम से अधिकारियों से जानकारी ले रहे हैं। और आप ये देखिए ये जो है पूरी आरएएफ जो यहाँ पर पुलिस है ये लगा दी गई है। इनकी जिम्मेदारी है सड़कों पर किस तरीके से जब PM मोदी का रोड शो निकलेगा तो उस दौरान किस तरीके से लोगों को रोकना है। यानी ये माना जाए कि अयोध्या में पूर्ण रूप से ये देखिए ये जो द्वार है जिसकी मैं लगातार बात कर रहा था, मैंने आपको इसका निर्माण होते हुए भी दिखाया है और अब जब इसका निर्माण समाप्त हो गया है मैं आपको वो तस्वीर भी दिखा रहा हूँ। बेहद खूबसूरत तरीके से यहाँ पर जो है ब्राउन कलर के ग्रेनाइट का जो काम दिया हुआ है वो है। साइड में आप देख सकते हैं खूबसूरत से पत्थरों को तराश कर एक जाली नुमा जो है वो डिजाइन बनाया गया है। खूबसूरत जो इसके स्तंभ हैं उस पर डिजाइनिंग करी गई है। तो ये माना जाए कि अब जो तैयारियां हैं अपने अंतिम चरण पर हैं। ये देखिए आप खूबसूरत सी जो तस्वीर प्रभु श्री राम और यहाँ पर हनुमान जी की तस्वीर बनाई गई। और अब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने रोड शो की शुरुआत करेंगे तो एक भव्य और एक दिव्य तस्वीर अयोध्यावासियों के लिए होगी, जब हजारों करोड़ की परियोजनाओं का आज एक दिन में उद्घाटन किया जाएगा।
अयोध्या से वीडियो जर्नलिस्ट हरिओम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.